हेलो मेरे प्यारे दोस्तों and मेरे प्यारे स्टुडेंस कई बर क्या होता ना कि दो ऐसे लेटर हैं जिनके प्रणनसियसन में बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लेम होता है और वो कन्फ्यूस हो जाते हैं जैसे कि अगर मैं बात करूं C की तो इसको हम स भी पढ़ते हैं और इसको हम क भी पढ़ते हैं ठीक है वैसे ही अगर मैं जी की बात करूं तो इसको हम ज भी पढ़ते हैं और इसको हम ग भी पढ़ते हैं तो अखिर कब इसको ज पढ़ना है कब इसको ग पढ़ना है कब इसको सब पढ़ना है और कब इसको कब पढ़ना है यही मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ और यह बहुत सौट वीडियो होगा देखो जैसे कि अगर मैं इसको पढ़ता हूँ इस साइबर, साइकल, सरकल, सेंटर, सिमेंट, सिटी, सिस्ट लेकिन इन सभी वर्ट को पढ़ूँगा तो कम, कैटल, कॉलेज, कैमपस, कॉनकर, कैमिल, कॉन तो अगर ऐसा क्यों हुआ कि इसको हम सर पढ़ रहे हैं और इसको हम कर पढ़ रहे हैं तो देखो बच्चों एक ची के बाद I, E, या Y इन तीनों में से कोई भी लेटर अगर C के बाद आ रहा है तो इसको हम सर पढ़ेंगे और अगर नहीं आ रहा है तो हम कर पढ़ेंगे जैसे देखो इसमें C, Y है तो सर पढ़ेंगे C, I सर पढ़ेंगे C, E सर पढ़ेंगे तो ऐसे ही जब भी C के बाद I, आएगा तो बच्चों उसको आप सब पढ़ोगे और अगर इनके अलावा कोई दुसा लेटर आता है तो इसको आप पढ़ोगे सेम कॉंसेप्ट हमारा यहाँ पर अपलाई होता है जैसे कि सारे वटकों पढ़ते हैं जेम, जाइन्ट, जिम, जज, केज, एज, जीस्ट, जेनरल लेकिन इनको पढ़ेंगे तो गेम, गॉन, गन, गैंबल, गोल, गस्ट ठीक है तो इन सभी में हम देख रहे हैं कि सबको हम ग जब पढ़ रहे हैं तो कॉंसेप्ट हमारा बिल्कुल सेम है कि अगर आपको कहीं भी जी दिख गया और जी के बाद आई, इ, वाई, इन तीनों में से कोई भी लेटर अगर आपको दिखेगा तो उसको आप जब पढ़ोगे और अगर नहीं दिखा तो आपको गव पढ़न कि जब भी जी और सी इन दोनों के बाद आई, इ, वाई, ये तीन लेटर का यूज होता है तो उसको हम ज और स पढ़ते हैं लेकिन अगर यूज नहीं होता है तब सी को हम ग पढ़ेंगे और जी को हम ग पढ़ेंगे ठीक है आई होप कि इस वीडियो से आपने कुछ नया प किप लर्निंग और किप वाचिंग बी स्मार्टी